Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 15। कह रहा है कि by selling 90 ball pens, 90 ball pens को सेल किया जा रहा है फॉर रुपीज 160, मतलब 160 रुपीज में 90 बॉल्स को सेल कर दिया जा रहा है। तो एक पर्सन क्या कर रहा है, लूज कर रहा है 20%, मतलब कि Loss परसेंट हो गया 20%। ठीक है, अब कह रहा है कि how many ball pens should be sold, कह रहा है कि कितने बॉल पेन्स बेचा जाना चाहिए, कितने में, 96 रुपीज में, कि to have a profit of 20%, कि जो है Profit कितना हो, 20% का Profit हो। तो पहले पहले क्या करना पड़ेगा कि देखिए नंबर ऑफ कितने बॉल पेन्स को बेचा जाना चाहिए ये पूछ रहा है ना, तो हमें पहले निकालना पड़ेगा कि एक बॉल पेन का सीपी कितना है। जब एक बॉल पेन का सीपी निकाल लेंगे तभी आप मान करके कुछ भी कर सकते हैं आगे। तो यहाँ पे सॉल्यूशन में क्या करेंगे, पहले हम एक बॉल पेन का सीपी निकालेंगे। तो यहाँ पर दिया क्या है, एसपी दे दिया है 90 बॉल्स का, तो लिख देंगे यहाँ पर SP of, SP of 90 ball pens equal to दिया हुआ है 160 रुपीज। अब यहाँ पे Loss परसेंट भी दे दिया है, Loss परसेंट इक्वल टू कितना दिया है, 20%। ओके, तो यहाँ बताइए एसपी पता है और Loss परसेंट पता है, तो आप निकाल सकते हैं सीपी, राइट। तो it implies आप निकाल सकते हैं सीपी ऑफ 90 बॉल पेन्स। अब यहाँ से 90 बॉल पेन्स का यदि सीपी निकाल लेंगे, उसके बाद हमें एक बॉल पेन का सीपी निकालना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर 90 बॉल पेन्स का सीपी कितना हो जाएगा, हम जानते हैं फार्मूला सीपी का होता है हमारा SP multiplied by in bracket 100 upon, यहाँ पर क्या होता है कि 100 में से माइनस करेंगे Loss परसेंट को, फार्मूला यही होता है। एसपी की वैल्यू कितना है 160, यहाँ पे हो जाएगा 100 अपान 100 माइनस Loss परसेंट मतलब 100 माइनस 20। तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो मिलेगा 160 इंटू 100 अपान, यहाँ हो जाएगा 80, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, ट्वेंटी हो गया, 200 आएगा यहाँ पे, मतलब हमारा आ गया 200 रुपीज़। तो ये 200 जो रुपीज़ आया है वह 90 बॉल पेन्स का सीपी आया है। तो हमें निकालना पड़ेगा एक बॉल पेन का CP, it implies CP of one ball pen तो यहाँ पे लगाएंगे आप यूनिटरी मेथड, ठीक है। One ball pen is equal to 90 ball pens का सीपी 200 रुपीज़ है, तो एक बॉल पेन का होगा 90 से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ मिलेगा आपको 200 अपन 90, जी जी कैंसिल हो गया, और ये मिल जाएगा आपको 20 अपन 9 रुपीज़। ये मिल गया CP of one ball pen. तो अब यहाँ पर देखिए क्या पूछ रहा है, how many ball pens should be sold, कितने बेचे जाएं 96 रुपीज़ में बेचे बेचे जाना चाहिए कि Profit जो है 20% हो जाए। तो कहा यहाँ पर एसपी दे दिया है, ठीक है, लेकिन नहीं पता कि कितने बॉल पेन्स को बेच रहा है, तो हम यहाँ पे मान लेंगे let N number of ball pens be sold, ठीक है। अब यहाँ पे मानेंगे let N number of ball pens be sold for 96 rupees to gain, so as to gain, uh, 20%, right? मतलब जो क्वेश्चन में दिया है वही लिख दिया मैं यहाँ पर। तो मान लीजिए कि N number of ball pens को क्या किया, सोल्ड किया जा रहा है कि 96 रुपीज़ में कि गेन जो है 20% हो जाए। मतलब यहाँ पर एसपी दे दिया, एन बॉल्स का एसपी जो है पता है 96 रुपीज़, और हम यहाँ पर देखिए सीपी ऑफ वन बॉल यदि पता है ट्वेंटी अपन नाइन, तो हम निकाल सकते हैं एन बॉल्स का सीपी ऊपर से, है ना। यहाँ पे इक्वेशन 1 यहाँ पे यूज कर लेते हैं। तो using equation one, using one क्या हो जाएगा, CP of N ball pens, N ball pens का सीपी जो होगा वो मल्टीप्लाई कर देंगे unitary method, twenty by nine into N, मतलब हो जाएगा ट्वेंटी एन अपान नाइन। ये आपका हो गया इतना रुपीज सीपी हो गया, और एसपी तो 96 रुपीज दिया ही हुआ है, है ना। मतलब यहाँ पे लिख सकते हैं कि SP of, uh, N balls, N sorry ball नहीं, बॉल्स नहीं, ball pens, N ball pens is equal to दिया है यहाँ पे 96 रुपीज। और यहाँ पे ये भी दिया हुआ है कि गेन परसेंट कितना है, 20%, ये है, तो इसको मैंने लिखने वाला। अब यहाँ पर हमें फार्मूला लगाना है एसपी बराबर क्या होता है, हम लोग फार्मूला पढ़े हुए हैं, हमें पता है कि एसपी निकालने के लिए, सॉरी यहाँ पर एसपी निकालने के लिए हमारे पास जो फार्मूला होता है वो होता है सीपी मल्टीप्लाइड बाई 100 में से क्या करते हैं, माइनस कर लेते हैं, लॉ सॉरी यहाँ पर प्लस करेंगे क्योंकि गेन परसेंट है यहाँ पर, तो प्लस कर लेते हैं गेन परसेंट या Profit परसेंट जो भी लिखना होगा यहाँ पर लिख सकते हैं आप, अपान हंड्रेड, ठीक है। अब इस इक्वेशन का यूज करके हम एन की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर एस पी कितना है, 96 है, तो 96 यहाँ रख लीजिए, इक्वल टू सी पी कितना है, सी पी आपने फाइंड किया twenty N upon nine in bracket यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड प्लस गेन परसेंट कितना है twenty, hundred and twenty upon hundred हो जाएगा, राइट। तो इट इम्प्लाइज यहाँ पर हो जाएगा ninety six is equal to, यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो ये मिलेगा ट्वेंटी एन अपान नाइन, वैसे रखिए, इंटू यहाँ सॉल्व करिए वन ट्वेंटी अपान हंड्रेड हो जाएगा। अब यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल करिए, जीरो कैंसिल हो गया यहाँ से, एक जीरो यहाँ कैंसिल हुआ और एक जीरो ये वाला इससे कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ ऊपर नीचे कैंसिल करिए, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, और कुछ कटेगा, अब कुछ नहीं कटने वाला, तो यहाँ पे हो जाएगा एट एन अपान थ्री, मतलब देखिए फोर टू जा एट एन अपान थ्री हो जाएगा। ओके, यहाँ पर थ्री, तो आ गया ninety six equal to eight N upon three, मतलब कि इट इम्प्लाइज हम लिख सकते हैं इसको ऐसे भी eight N upon three equal to ninety six, तो it implies N equal to क्या हो जाएगा ninety six multiplied by three upon eight, eight से घटा लीजिए, एट वन जा एट, और ये घटेगा तो एट वन जा एट, और एक बचा सिक्सटीन हो जाएगा, एट टू जा सिक्सटीन, तो ट्वेल्व थ्री जा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो आपका आ गया एन की वैल्यू थर्टी सिक्स। तो यहाँ लिख सकते हैं कि hence, hence thirty six number of, ये ब्रैकेट देने की जरूरत नहीं है, thirty six number of ball pens should be sold so as to gain 20%। Okay, तो ये आपका आंसर है final 36। Thank you so much for watching. Like कर दीजिए, दोस्तों शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। यदि डाउट नहीं भी है तभी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कुछ ना कुछ। Thank you so much again, bye.